वेल दोस्तों से आप सभी चानते है एक्टुमबर का मेन आज से स्टार्ट हो गया नहीं आज से MIUI टेने स्टेवल वरदन का सेकंड बेच का अपडेट भी रॉल आउट होना शुरू हो गया है फिलाल मातु करते हैं किस रिवाइस में रॉल आउट हुआ है और किसStud्स दीवाइस को भिल चुका है देखिए आप मिला तो टो किसे को नहीं लेंगिए वी रॉल आउट हुआ है कुछ लोओ को मूल गया है कुछ लोगको एप्डेट नहीं मिला है फिलाल के लिए रेड्मे 6 और Redmi 6A के लिए rollout किया गया है, Redmi 6 के लिए MIUI 10.0.1.0 का stable update rollout किया गया है, और Redmi 6A के लिए MIUI 10.0.2.0 का update rollout किया गया है, अगर आप ये दोने smartphone में से किसे एक smartphone को use करते हैं, तो आज जा कि अपने update चेक किजिए, वहाँ पर आपको update आगया होगा, और update नहीं आया है, तो download link में description में दिया है, वहाँ से आप download करके flash कर सकते हैं, उसमें भी कोई दो राइट नहीं है, तो links भी available होगा है, सब कुछ available होगा है, तो update आने में करीब करीब एक दो दिन और लग जाएंगे सभी की devices में, तो wait कीजे, Xiaomi इस बात में fast है कि हमको update कम से कम दे रहा है, दोस्ताब बात कर लेते हैं, दोनों ही smartphone के full review के उपर क्योंकि दोनों ही smartphone में एक ही जैसा change log preview आया है, तो उनों ही mobile के similar एक साफ बात ही कर लेते क्या कुछ interesting विचर आया है दोनों ही smartphones में, मैं हाला कि इन दोनों ही smartphone का full review नहीं दे रहा हूं, मैं कुछ highlight जो features आया है उनकी उपर नजर डाल रहा हूं, full review आप सभी जानते हैं हम में similar साथ जिसमें MIUI 8NR है, उनमें सब similar से features आएंगे, तो उसमें कोई दोर आई नहीं लेकिन कुछ highlight feature होते हैं, उनकी उपर नजर डाल लेते हूं, देखे हैं सबसे पहले हम बात करते हैं, Redmi 6 & 6 के दोनों ही smartphone की, दोनों ही smartphone ने similar feature है, जो भी feature के नाम लूँगा, वो दोनों ही smartphone में आया है, सबसे पहले हम बात करते है face unlock की, face unlock का update भी हमें देखने को मिल जाते हैं, जो कि एक अच्छी बात है, कि हमें budget range के smartphone में भी face unlock दिखने को मिल रहा है, वाग, Xiaomi MIUI 10 के साथ में face unlock दे रहा है, शायद मेरे साब से, Redmi Note 4 में भी, MIUI 10 के साथ ही face unlock दे दे, दे दे तो अच्छी बात होगी वाशी ना दे तो पूरी बात होगी, वाइल अगर हम next feature के बात करें, next feature भी बड़ा ही interesting है जो कि आता है, blur या फिर bokei mode का, अगर आप अपने mobile के selfie camera यूज़ करते हैं, फ्रेंट वाला camera तो उसमें blur या नहीं bokei mode को option देखने को मिल जाता है, जो कि एक अच्छी बात है, हाला कि दोनों स्मार्टफोन में ऐसा हैं यहीं Redmi 6M दे दिया गया, नहीं दोनों स्मार्टफोन में Selfie के उना में portrait mode option दे दिया गया, जो कि एक अच्छी बात है आप बड़े यूज़ कर सकते हैं, फिलाला आगे बढ़ते है next feature की तरह, next feature आता है security patch level, दोनों ही smartphone में सक्तम्बा का security patch level बढ़ा दिया गया है, मत बद कर दिया गया है सक्तम्बा का security patch level कर दिया, ज युक्छ शयामी को थमसब दे सकते हैं, कि Xiaomi कब सकं security patch level बढ़ा जा रहा है, चलि हम बात करते हैं अगले वीज़र के ऊपर, तो यहीं थे यार इंटरेशनिक विचर्स बाकि सभी सिमिलर से विचर्ट तो जो मैंने सभी का नाम लिए ने आपके लिए इंपोर्टेंट क्या है फिशनलोग इंपोर्टेंट है पाले कि Redmi Note 4 इन में नहीं आया तो इन में भी बहुत जल्दी आदा आएगा और जिन डिवाइस में OTP का वेट कर रहे है तो उन डिवाइस में OTP बहुत जल्दी आजाएगा याने कि आने वाले एक दो दूरें में सभी कोई पीडिट मिल जाएगा तो फिलाल इस वीडियो में टेता है तो आपको लिए एक्साइटिंग वीडियो के लिए जए हैं पंदे महत्रों